हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका STUDY247 में। आज हम लोग इस वीडियो में history of tripura के जो बिगिनिंग पार्ट है modern history के, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने एंशिएंट हिस्ट्री से लेके मिडिवल पार्ट तक त्रिपुरा के जितने भी राजा हुए हैं, त्रिपुरा हिस्ट्री कैसे कैसे बढ़ा है आगे, उसके बारे में पूरे डिटेल में हमने बात किया है। वहाँ पे हर एक राजा जिसके भी उनके द्वारा इम्पोर्टेंट एक्टिविटीज़ हो गया या उनके द्वारा जो काम किया गया है उसको हम डिटेल में डिस्कस किया है। वो वाला वीडियो आप लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। इस वीडियो को पॉज करके आप लोग उस वीडियो को देख लीजिएगा ताकि आपको लिंक करने में आसानी रहे। तो आज का जो ये वीडियो होगा, ये वीडियो खास करके modern history के हिसाब से अगर हम चले, इंडियन के जो modern history है उसके हिसाब से हम चले तो देखेंगे कि बैटल ऑफ पलासी के साथ साथ इंडिया में जो ब्रिटिश राज या ब्रिटिश एरा शुरू हुआ है, उसी के साथ साथ त्रिपुरा का हिस्ट्री में जो जो चेंजेस हुआ है उसको हम देखते हुए चलेंगे। तो इससे हमें क्या कर मिलेगा, एक लिंक मिलेगा इंडियन हिस्ट्री के साथ त्रिपुरा के हिस्ट्री में कैसे कैसे चेंज हो रहा है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें जहाँ से चेंजेस शुरू हुआ, यानी पलासी का बैटल अगर हम देख ले तो 1757 में लड़ी गई। उसमें ब्रिटिश के द्वारा जो बंगाल के राजा थे, नवाब थे, नवाब सिराजुद्दौला, तो उनको परास्त करके ब्रिटिश ने कलकत्ता में अपना दाखिला ले लिया था। तो उसी के साथ साथ क्या हुआ, त्रिपुरा में भी कुछ चेंजेस होने लगे। तो उस समय जो त्रिपुरा के राजा थे वो थे कृष्ण माणिक्य। कृष्ण माणिक्य का टेन्योर अगर हम देखें तो 1760 से लेके 1783 तक है। तो उसी टाइम पे चेंजेस होने लगे त्रिपुरा में भी। तो सबसे पहले जो चेंजेस होने लगा वो है तो कृष्ण किशोर माणिक्य जब राजा बने उस समय ब्रिटिश ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड हो चुके थे वेस्ट बंगाल में, तो वो वेस्ट बंगाल से धीरे धीरे त्रिपुरा की तरफ बढ़ने लगे। उनका जो नज़र था वो खास करके जो समतल एरिया था, समतल एरिया ने जो प्लेन एरियाज रहा, जो चकला रोशनाबाद कहा जाता है, वो एरिया जो एक्चुअली प्लेन में आता है हिली त्रिपुरा को छोड़ के, तो उसके ऊपर उनका नज़र था। तो उसी के चलते अंग्रेज़ों ने 1761 में, 1761 में लेफ्टिनेंट मैथ्यूज के साथ कुछ सैनिकों को भेजा उसको दखल करने के लिए। तो उसको कैप्चर करने के लिए जो भेजी गई थी अंग्रेज़ों के द्वारा, जो जितने भी जो सोल्जर भेजे गए थे उन सोल्जर ने उसको कैप्चर कर लिया था। किस एरिया को, जो चकला रो-, रोशनाबाद का जो एरिया है, जो त्रिपुरा के हिली एरिया से कट करके प्लेन में आता है, तो पूरा प्लेन रीजन जो खास करके बंगाल के कुछ पोर्शन और फिलहाल बांग्लादेश के कुछ पोर्शन आता है उसमें। तो उस सारे रीजन जो त्रिपुरा के अंडर में थे उस समय उसको कहा जाता था चकला रोशनाबाद। तो इस प्लेन एरिया को उस अंग्रेज़ों के द्वारा कैप्चर कर लिया गया और हिली त्रिपुरा को छोड़ दिया गया। उस समय राजा कौन थे? राजा थे त्रिपुरा में कृष्ण माणिक्य। वहीं से जो एरिया त्रिपुरा के अंडर में था, बांग्लादेश के कुछ पोर्शन और वेस्ट बंगाल के कुछ पोर्शन, वो छूट गया। उसके बाद फिर दोबारा उसको कभी त्रिपुरा के जो मैप है या त्रिपुरा की जो बॉर्डर है उसमें कभी लाया नहीं जा सका। तो फिलहाल आगे चलते हम देखते हैं कैसे कैसे क्या हुआ डेवलपमेंट। फिर अंग्रेज़ों ने जब ये दखल कर लिया, ये इसको कैप्चर कर लिया, फिर यहाँ से जो रेवेन्यू आता था वो सीधा चला जाता था अंग्रेज़ों के पास, जो वेस्ट बंगाल में गवर्नर थे, गवर्नर वॉरेन हेस्टिंग, उनके पास। फिर ये जो हिली एरिया है उनके लिए इन्होंने एक ट्रीटी किया। उस समय जो राजा थे कृष्ण माणिक्य, उनके साथ एक ट्रीटी किया गया हिली एरिया के लिए या हिली त्रिपुरा के लिए। तो हिली त्रिपुरा पे ऐसा एक ट्रीटी हुआ जैसे आगे चल के जितने भी राजाओं का अभिषेक होगा उनके लिए उसको हर एक राजा को नजराना देना पड़ेगा। तो नजराना के लिए अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग पैसा कितना देना पड़ेगा वो अलग-अलग टाइम पे वो चेंज होता रहा। ये एक पीरियड रहा कृष्ण माणिक्य के टाइम पे अंग्रेज़ों के द्वारा ये जो पीरियड रहा। तो इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, ये जो प्लेन एरिया है वो चला गया अंग्रेज़ों के पास। इससे क्या हुआ, त्रिपुरा की जो रेवेन्यू है वो सबसे ज़्यादा जहाँ से आता था वो छूट गया। जो जनरल थे जिन्होंने ये त्रिपुरा की ये जो एरिया उसको अपने अंडर में ले लिया था वो जनरल थे मैथ्यूज। तो ये नाम याद रखना है। फिर उसी के टाइम पे और एक चीज़ हुआ, वो है किसानों के परिवार से पैदा हुआ एक गरीब जो बाद में जाके डाकू बन गया, वो कृष्ण माणिक्य को बहुत तरीके से उनको हार्ट किया, वो है समरेश गाजी। तो समरेश गाजी त्रिपुरा में एक ऐसा लीडर के नाम पे जाना जाता था उस समय, वो पुअर लीडर या किसानों के लीडर के नाम से जाना जाता है। समरेश गाजी पहले एक बहुत ही गरीब फैमिली से आते थे, फिर उनके बाद एक ज़मींदार के अंडर में उनको एक तहसीलदार के रूप में उनको रखा गया। फिर आगे चल के वो धीरे-धीरे जितने भी उस समय अलग-अलग रीज़न की वजह से जितने भी किसान थे, पीजेंट्स थे, उनको इकट्ठा करके एक ग्रुप बनाया। उस ग्रुप कृष्ण माणिक्य को बहुत तरीके से हार्ट कर रहे थे। तो उसी के चलते कृष्ण माणिक्य जो कैपिटल है उनका, कहाँ पे वो कैपिटल था, एक टाइम पे ये कैपिटल था उदयपुर में। उदयपुर से इस कैपिटल को शिफ्ट करके वो कहाँ पे लेके आ गए, पुरातन अगरतला, यानी ओल्ड अगरतला पे। ओल्ड अगरतला उनको कैपिटल शिफ्ट करना पड़ा। किसके चलते, एक तो हो गया ये समरेश गाजी के लिए जो डिस्टरबेंस हो रहा था उसके चलते, और फिर इसके अलावा भी जो बॉर्डर के एरिया है वहाँ से जो कुकी ट्राइब है उनके द्वारा भी अलग-अलग टाइम पे डाका डाला जाता था, लोगों को परेशान किया जाता था। इसी के चलते कृष्ण माणिक्य वह से अपना कैपिटल शिफ्ट करके कहाँ पे लेके आ गए, ओल्ड अगरतला पे। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ कृष्ण माणिक्य के टाइम पे। इस पे और एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, उन्हीं के टाइम पे त्रिपुरा में पहली बार कभी एक अंग्रेज रेसिडेंट नियुक्त किया गया था। कौन सी जगह के लिए? ये जो चकला रोशनाबाद है वो त्रिपुरा के अंडर में है, लेकिन उसको त्रिपुरा जिला कहा जाता था। तो उसी के लिए एक रेसिडेंट नियुक्त किया गया। वही त्रिपुरा में पहली बार रेसिडेंट थे किसी अंग्रेज रेसिडेंट। उनका नाम क्या था? तो उनका नाम था रेल्फ लीक। तो ये एक इंपॉर्टेंट नाम है, उसको याद रखना है, रेल्फ लीक। और जो लड़ाई लड़ी थी गवर्नर, वो थे लेफ्टिनेंट मैथ्यूज। इसी के साथ साथ कृष्ण माणिक्य जब ट्रांसफर करके लेके आ गए उदयपुर से ओल्ड अगरतला पे, वो उनके साथ उन्होंने चौदह देवता जो मंदिर है, चौदह देवता यानी फोर्टीन गॉडेस जो है, उनको भी शिफ्ट करके वो उदयपुर से कहाँ लेके आ गए, ओल्ड अगरतला। जो कुल देवता रहा है माणिक्य डायनेस्टी में, वो कुल देवता को उन्होंने साथ में लेके आ गए उदयपुर से ओल्ड अगरतला। तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो फोर्टीन गॉडेस कौन कौन है आपको याद रखना है। तो अगर हम फोर्टीन गॉडेस की बात करें, वो कौन कौन है? एक है शिव, दुर्गा, विष्णु, लक्ष्मी, वाणी, वाणी यानी सरस्वती, कुमारा, कुमारा यानी कार्तिक, गणेश, ब्रह्मा, पृथ्वी, समुद्र, गंगा, अग्नि, कामदेव और हिमाद्री। तो ये फोर्टीन गॉडेस है, इनको पूजा किया जाता है किस टाइम पे? खारसी पूजा के टाइम पे। तो ये जो फोर्टीन गॉडेस है, इनके नाम आपको याद रखना है। फिर आगे हम देखते हैं राजा कौन बन गए, राजधर माणिक्य। कृष्ण माणिक्य के कोई कोई बेटे नहीं थे, इनका कोई लड़का नहीं था, इस, इसी के चलते कोई युवराज नहीं नियुक्त किया गया था। तो कृष्ण माणिक्य के देहांत के बाद रानी जो थे उन्होंने दो साल संभाला, फिर उसके बाद राजधर माणिक्य राजा बने, फिर आगे चल के राजा बने रामगंगा माणिक्य। ये दो टर्म पे बने थे, एक 1806 से लेके 1809 तक, फिर दोबारा 1813 से लेके 1826 तक। आगे चल के जो राजा बने वो है दुर्गा माणिक्य, फिर काशी माणिक्य, और फिर बाद में आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट कृष्ण किशोर माणिक्य। तो इनके बारे में अगर हम बात करें, कृष्ण किशोर माणिक्य बहुत ही एक इंपॉर्टेंट नाम है। modern history को आगे ले जाते हुए ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट राजा रहे। मॉडर्नाइजेशन ऑफ त्रिपुरा जब हुआ तो इसके पीछे कृष्ण किशोर माणिक्य का ना चाहते हुए भी एक हाथ है।
कैसे ये हुआ? तो ये जो कैपिटल रहा ओल्ड अगरतला, वहाँ से वो कैपिटल को शिफ्ट करके कहाँ पे लेके आ गए, अभी के जो अगरतला सिटी है वहाँ पे। ये बहुत ही उनके लिए नुकसानदायक रहा इस सिटी को ट्रांसफ़र करके यहाँ पे लाने में। यहाँ पे लाने के उनके जो वजह थे वो है शिकार। वो शिकार के बहुत ही शौकीन थे, वो शिकार के लिए ये कैपिटल शिफ्ट किए थे। बाद में यही धीरे धीरे वो मॉडर्नाइजेशन ऑफ त्रिपुरा में सहायता किया, लेकिन उस समय जो ट्रांसफ़र हुआ था कैपिटल वो किसी एक दूसरे मुद्दे से, दूसरे रीज़न से हुआ था, वो था शिकार के लिए। कृष्ण किशोर माणिक्य थोड़ा शौकीन आदमी थे, तो उन्होंने शिकार करने के लिए ये कैपिटल को शिफ्ट किया था। कृष्ण किशोर माणिक्य के बारे में और हर अगर हम देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कृष्ण किशोर माणिक्य का तस्वीर है। इनका जो टेन्योर रहा वो 1830 से लेके 1849 तक रहा। उस समय इंडियन हिस्ट्री के हिसाब से अगर हम देखें वहाँ पे अंग्रेज़ अलग-अलग जो प्रोविंसेस है उनको दखल करने चल रहा था। त्रिपुरा में भी उन्होंने वही रास्ता अपनाया, त्रिपुरा को कैप्चर करने के लिए अलग-अलग तरीके के मोटिव उन्होंने रचे थे। लेकिन कृष्ण किशोर माणिक्य को माना जाता है ये बहुत ही स्ट्रांग होल्ड थे, इसको त्रिपुरा को प्रिंसली स्टेट रखने में उनका एक बहुत योगदान रहा। सबसे इंपॉर्टेंट काम इनके द्वारा जो किया गया था वो है कैपिटल शिफ्टिंग। वो ओल्ड अगरतला से प्रेजेंट अगरतला पे वहाँ पे शिफ्ट कर लिए थे। इनकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो बहुत ही अच्छा था। ये एक पर्शियन स्कॉलर थे, पर्शियन लैंग्वेज में उनका बहुत दखल था। इनका जो डेथ हुआ वो एक अचानक लाइटनिंग की वजह से हुआ, शिकार पे गए थे वहाँ पे लाइटनिंग हुआ, उसी के चलते उनका देहांत हो गया। फिर कृष्ण किशोर माणिक्य के बाद जो राजा बने वो है उनके बेटे Ishan Chandra Manikya. लेकिन इससे पहले हम थोड़ा और बात कर ले कृष्ण किशोर माणिक्य के पे कुछ इवेंट हुए हैं उसके बारे में। उन्हीं के टाइम पे जो कुकी ट्राइब है उनके द्वारा त्रिपुरा में बहुत बार आक्रमण कर किया जा रहा था, तो उनके जो लीडर थे वो है लाल चोकला। तो लाल चोकला बहुत ही खतरनाक साबित हो रहे थे कृष्ण किशोर माणिक्य के लिए। फिर उन्होंने जाके अंग्रेज़ों को बताया इसके बारे में, फिर अंग्रेज़ों, अंग्रेज़ों के द्वारा इस लाल चकला को गिरफ्तार किया गया। लेकिन अगर हम कैलाश सिंहम के राजमाला के हिसाब से देखें तो राजमाला में कहा गया है राजा के एक सेनापति थे केली फिरिंगी, तो उस केली फिरिंगी के द्वारा लाल चोकला को कैप्चर किया गया था। तो राजमाला में एक बहुत, तो त्रिपुरा हिस्ट्री के अगर हम बात करें तो इसमें क्या होगा, राजमाला में अलग-अलग तरीके के कहानी बोली गई है। तो हर एक बहुत सारा राजमाला एडिट किया गया है बहुत बार, तो इसके चलते कुछ कहानी डिफरेंट तरीके से पेश किया जाता है। हिस्ट्रियन या त्रिपुरा हिस्ट्री के ऊपर जिन हिस्ट्रियन लोगों ने रिसर्च किया है, उन लोगों के मुताबिक भी अलग अलग टाइम पे कुछ कुछ इवेंट हुआ है जो राजमाला में डायरेक्टली नहीं लिखा लेकिन हम लोग जो वीरचंद्र लाइब्रेरी में रखा गया राजमाला है, उसके हिसाब से हम पूरा देखते हुए चल रहे उसके हिसाब से पूरा जो हिस्ट्री है उसी को हम आपके सामने ला रहे हैं। तो कृष्ण किशोर माणिक्य के टाइम पे जो अंग्रेज़ों के द्वारा त्रिपुरा को कैप्चर करने की बात चल रही थी, उसको उन्होंने रजिस्ट किया था। ये कब हुआ था? ये हुआ 1836 में। फिर उनके बाद जो राजा बने वो है Ishan Chandra Manikya. इनका टेन्योर रहा 1849 से लेकर 1862 तक। तो इस पीरियड में इंडियन हिस्ट्री में बहुत बड़ा एक इवेंट हो गया था। वो कौन सा है? 1857 वाला इवेंट। 1857 वाला इवेंट यानी सिपाही म्यूटिनी। तो भारत की पहली लड़ाई अंग्रेज़ों के साथ लड़ी गई, वो लड़ाई जब लड़ी जा रही थी उस समय त्रिपुरा के राजा कौन थे? वो है Ishan Chandra Manikya. ये एग्जाम में भी पूछा गया सवाल है। उनके टाइम पे क्या क्या हुआ? इनके टाइम पे बहुत सारे चेंजेस होने लगे त्रिपुरा की हिस्ट्री में। उनके जो पिताजी थे कृष्ण किशोर माणिक्य, वो खर्चीले एक स्वभाव के थे, बहुत सारा पैसा उन्होंने बर्बाद कर दिया था। उस समय जब Ishan Chandra Manikya राजा बने उस समय लोन बहुत ज़्यादा हो गया था त्रिपुरा पे। तो इसको कवर अप करने के लिए इन्होंने सबसे पहले दो व्यक्ति को टैक्स कलेक्शन पे लगा दिया था। एक है बलराम हाजरी और दूसरा है श्रीराम हाजरी, दो भाई थे। इनके द्वारा इनके द्वारा जो टैक्स कलेक्शन हो रहा था वो टैक्स तो आ रहा था, लेकिन इसके कारण जो जितने भी प्रजा थे वो बहुत विरोध करने लगे इन दोनों के बीच, इन दोनों के अगेंस्ट में। इसके चलते फिर लड़ाई भी हो गई। लड़ाई में श्रीदाम हाजरी मारे गए और फिर बाद में बलराम हाजरी को उनको निर्वासित किया गया था। फिर इन दोनों के बाद ये जो टैक्स कलेक्शन का जिम्मा था वो सौंपी गई थी उनकी जो गुरुजी थे बिपिन बिहारी गोस्वामी, उनके हाथ पे। तो बिपिन बिहारी गोस्वामी बहुत सारा अच्छे स्टेप लिए थे, जैसे कि त्रिपुरा के राजा के द्वारा बहुत सारा लैंड ऐसे ही डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया था बहुत सारे लोगों को, उनको फिर दोबारा उन्होंने राजा के अधीन में लाए। फिर उससे जो टैक्स कलेक्शन होने लगा वो धीरे धीरे प्रोग्रेसिव था। टैक्स की जो जो ऋण हुआ था वो धीरे धीरे कम होने लगा। ये कौन कर रहे थे? ये कर रहे थे बिपिन बिहारी गोस्वामी। लेकिन उसी के टाइम पे राज परिवार में इसके लिए बहुत सारा हंगामा शुरू हो गया। क्यों हंगामा होने लगा? क्योंकि बिपिन बिहारी गोस्वामी पूरा कंट्रोल ले रहे थे अपने हाथ पे। जो राज परिवार में या उनके घर पे जो और भी लोग थे वो इसको अच्छे से नहीं ले रहे थे। इसी वजह से जो ये जो टैक्स कलेक्शन की बहुत सारा दिक्कतें आ रही थी, इसकी वजह से प्रजा के ऊपर बहुत सारे अलग अलग टैक्स लगाया गया था, अत्याचार किया जा रहा था। इसी के चलते दो रिवोल्ट हो गया। सबसे इंपॉर्टेंट रिवोल्ट त्रिपुरा में पहली बार हुआ वो है त्रिपुरा रिवोल्ट।
तो त्रिपुरा रिवोल्ट कब हुआ? ये हुआ 1850 में। 1850 में त्रिपुरा रिवोल्ट हुआ। इस रिवोल्ट का जो मेन लीडर थे वो कौन है? एक है कीर्ति, एक है परीक्षित। ये दो लीडर थे, त्रिपुरा और कुकी दो कम्युनिटी दोनों एक साथ मिलकर लड़ाई कर रहे थे इसके विरुद्ध में। फिर बाद में ये जो रिवोल्ट हुआ वो एक्चुअली त्रिपुरा रिवोल्ट या कुकी रिवोल्ट के नाम से नहीं जाना जाता था, वो एक्चुअली प्रजा रिवोल्ट हो गया था। फिर 1857 में जो क्रांति हुआ उस क्रांति में वही राजा Ishan Chandra Manikya. फिर आगे चल के 1860 में फिर और एक रिवोल्ट हो गया, वो भी उसी के चलते जो क्राइसिस था उसके क्राइसिस से उबरने के लिए लोगों के ऊपर जो अत्याचार किया जा रहा था उसके वजह से वो लोग रिवोल्ट में आ गए थे। इस बार कौन रिवोल्ट में आया? इस बार रिवोल्ट में आया कुकी। जो कुकी जो ट्राइब है वो लोग पूरा राजा के अगेंस्ट में खड़े हो गए और इसकी जो नेतृत्व दे रहे थे वो थे रतन पुइया। रतन पुइया इस आक्रमण की पूरी नेतृत्व दे रहे थे। फिर रतन पुइया को कंट्रोल में लाने के लिए Ishan Chandra Manikya अंग्रेज़ों के पास गए। फिर अंग्रेज़ों के द्वारा इस रतन पुइया को शांत करवाया गया, उन, उनको समझाया गया। फिर Ishan Chandra Manikya उनके जो बेटे थे उनको युवराज नियुक्त किए थे, लेकिन वो राजा नहीं बन पाए। Ishan Chandra Manikya की जो देहांत हुई, फिर देहांत के बाद उनके जो बेटे थे नवद्वीप चंद्र वर्मन, उनको राजा नहीं बनाया गया। इसके वजह से वहाँ पे जो राज परिवार में बहुत सारा दिक्कतें होने लगी। तो जो राजमाला है उसके हिसाब से बोला जाता था नवद्वीप चंद्र देवबर्मन जो है वो संगीत में या कल्चरली वो बहुत ही डिवोटेड थे, वहाँ पे वो अपने आप को पूरा नौछावर कर दिए थे। इसकी वजह से वहाँ पे जो और छोटे भी थे उस समय बहुत, इसकी वजह से उनको राजा नहीं बनाया गया। इसके अलावा इसके बदले में राजा कौन बने? इन Ishan Chandra Manikya के भाई जो थे वीरचंद्र माणिक्य, उनको राजा बनाया गया। ये नवद्वीप चंद्र देववर्मन की हिस्ट्री को अगर थोड़ा सा अगर हम एक्सटेंड करें तो देखा जाता है नवद्वीप चंद्र देववर्मन जो है उनके जो बेटे बने बाद में वो है एस डी बर्मन, जो रिनाउंड कंपोजर थे एस डी बर्मन। फिर एस डी बर्मन के बेटे आर डी बर्मन। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे दो रिवोल्ट के बारे में बात किया जा रहा है। एक है त्रिपुरा रिवोल्ट, त्रिपुरा रिवोल्ट हुआ 1850 में, और दूसरा जो रिवोल्ट है कुकी रिवोल्ट, वो कब हुआ? फिर ये कुकी रिवोल्ट जो हुआ ये हुआ 1860, यहाँ पे 19 लिखा है, 19 गलत है, 1860 से लेके 61 इस बीच में लड़ी गई जो रिवोल्ट है वो है कुकी रिवोल्ट। और 1850 में जो रिवोल्ट हुआ वो है त्रिपुरा रिवोल्ट। ये दो रिवोल्ट लड़ी गई थी Ishan Chandra Manikya के टाइम पे। फिर Ishan Chandra Manikya के बाद में जो राजा बने वो है वीरचंद्र माणिक्य। तो उनके बारे में अगर हम बात करने जाएंगे वो मॉडर्नाइजेशन ऑफ tripura के बारे में बात करना होगा। उनको कहा जाता है father of modernisation in tripura. तो उनके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे, जहां पे वीरचंद्र माणिक्य के द्वारा लिए गए हर एक स्टेप को हम डिटेल में बात करेंगे।
उनकी जो जीवन की जो कहानी है उसको हम बात करके हुए चलेंगे, उसको हम डिस्कस करते हुए चलेंगे। उनकी पूरी हिस्ट्री को अगर हम देखेंगे तो वो वाला वीडियो हम अगले वीडियो में लाएंगे। इसके लिए आपको ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना होगा, बेल आइकन में क्लिक करके रखना होगा ऐसे और वीडियो आपके पास पहुंचने के लिए। तो आज के लिए इतना ही। यहाँ पे हमने अंग्रेज़ों के टाइम पे जो इवेंट हो रहा था, उसके साथ साथ त्रिपुरा में जो चेंजेस हो रहे थे, उनके त्रिपुरा के जो राजा थे उस उनके टाइम पे उनके द्वारा जो चेंजेस होने लगा था उसको हम डिस्कस किया है। अगले वीडियो में हम मॉडर्नाइजेशन ऑफ त्रिपुरा शुरू, शुरू करेंगे। वहाँ पे सबसे पहला जो राजा होंगे वो है वीरचंद्र माणिक्य। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.